प्रिय शिक्षार्थियों, ज्योति कौशिक मनन का आप स्वागत करती हूँ आप सभी का व्यवसाय अध्ययन संगठन के इस विषय पर। अभी तक हमने पढ़ा कि संगठन में उसका अर्थ क्या है, उसके प्रकार क्या हैं, उसकी विशेषताएँ क्या हैं। आज के इस अंक में हम पढ़ेंगे औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन के बारे में। तो हम पहले ये जान लेते हैं कि संगठन कितने प्रकार का होता है। सबसे पहले ये जानना आवश्यक है कि प्रबंध के पांच कार्य होते हैं और उस पांच कार्यों में से दूसरे नंबर पर आता है संगठन। संगठन दो प्रकार का होता है, औपचारिक एवं अनौपचारिक। औपचारिक संगठन से तात्पर्य कार्यों की समुचित ढंग से परिभाषित पद्धति से है, जिसमें प्रत्येक के अधिकार, उत्तरदायित्व तथा जवाबदेही की निश्चित परिमाप होती है। आप सभी ने देखा होगा कि कोई ना कोई संगठन, जो भी आपने देखा होगा वह औपचारिक संगठन ही होता है, क्योंकि जैसे कि आप एन आई ओ एस के विद्यालय में आते हैं या फिर किसी भी विद्यालय में जब आप पढ़ते हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं वो कहीं ना कहीं कार्यरत होते हैं, तो वो सभी उदाहरण हैं आपके जीवन में औपचारिक संगठनों के। औपचारिक संगठनों का निर्माण उच्च प्रबंध द्वारा विशिष्ट उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया जाता है। यह अधिकार और कर्तव्य के बीच स्पष्ट सीमांकन भी करता है। इसका जो ढांचा है वो कार्यात्मक एवं प्रभागीय हो सकता है। कार्यात्मक ढांचा एवं प्रभागीय ढांचा, इसके बारे में हमने पिछले अंक में पढ़ा है और हम कार्य के आधार पर किया जाने वाला जो ढांचा है उसे हम कार्यात्मक ढांचा कहते हैं एवं उत्पाद के आधार पर बनाया गया संगठनात्मक ढांचा प्रभागीय ढांचा कहलाता है। पिछले अंक में हमने इसके बारे में पढ़ा था कि संगठन का ढांचा कितने प्रकार का होता है। जब हम औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन के ढांचे की बात करते हैं या संगठन के प्रकार की बात करते हैं तो क्रियात्मक एवं प्रभागीय ढांचा औपचारिक संगठन का ही प्रकार होता है, क्योंकि अनौपचारिक संगठन में कोई भी जो विभाजन है उसका वो नहीं किया जाता। तो आइए अब हम जानते हैं कि औपचारिक संगठन की जो विशेषताएं हैं वो क्या होती हैं। अभी हमने पढ़ा कि औपचारिक संगठन क्या होता है। उसी परिभाषा में से जब हम इन बिंदुओं पर ध्यान देंगे तो इसकी विशेषताएं हमारे सामने आती हैं।
सबसे पहले है कि यह कार्य स्तरों के बीच संबंध को स्पष्ट करता है एवं कर्मचारी नियमों और प्रक्रिया से ही निर्देशित होते हैं, अर्थात कर्मचारियों को नियम भी और कार्य करने की प्रक्रिया दोनों ही बता दी जाती हैं, उसके अनुसार ही जो कर्मचारी हैं वो अपने कार्य को करते हैं। तीसरी इसकी विशेषता यह है कि यह विभिन्न विभागों के प्रयास समन्वित और एकीकृत होते हैं, क्योंकि बहुत सारे कार्यों को किया जाना आवश्यक होता है, परंतु विभिन्न विभागों के जो प्रयास हैं वो यहीं पर इकट्ठा किए जाते हैं, क्योंकि किस काम को किससे करवाना है, कैसे करवाना है, जॉब पोजीशन क्या होगी, वो सब यहीं पर ही डिसाइड होता है। इसके बाद उच्च प्रबंध द्वारा ये निर्मित किए जाते हैं, क्योंकि अभी तक और कोई भी जो स्तर है उस पर कर्मचारी नियुक्त नहीं होते हैं, सिर्फ उच्च प्रबंध ही इसको बनाता है और औपचारिक संगठन में अलग-अलग जॉब पोजीशंस का निर्माण उनके द्वारा किया जाता है। इसके अलावा निष्पादन पर बल दिया जाता है। निष्पादन से तात्पर्य परफॉर्मेंस से है, कार्य करने से है। तो अब जानते हैं कि एक और रूप में कि औपचारिक संगठन की विशेषताएँ क्या होती हैं। इस प्रकार जब हम विभिन्न कार्य स्तरों के बीच के संबंध को स्पष्ट करते हैं तो इस प्रकार रिपोर्ट करने का संबंध भी स्पष्ट हो जाता है। इसके अलावा कर्मचारी जो होते हैं वो नियम और प्रक्रिया से निर्देशित होने के कारण योजनाओं के निष्पादन में भी मदद करते हैं, अर्थात जो योजनाएँ बनाई गई हैं वो योजनाएँ पूरी कैसे होंगी, इसमें जो मदद है हमें औपचारिक संगठन के माध्यम से ही मिलती है। इसके अलावा विभिन्न विभागों के जो प्रयास हैं औपचारिक संगठन द्वारा ही इकट्ठे और समन्वित होते हैं। इसका निर्माण सोच समझ के साथ ही उच्च प्रबंध द्वारा किया जाता है ताकि एक संगठन की रूपरेखा सुचारू रूप से चल सके। इसके अलावा इसमें अधिक जो बल है वो कार्य निष्पादन पर दिया जाता है कि दिया गया कार्य वो पूरा किया जाए, दिया गया कार्य कुशलता एवं समय पर पूरा किया जाए, जबकि निजी संबंधों पर इसमें बल नहीं दिया जाता। अब जानते हैं कि औपचारिक संगठन के क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। बहुत ही आसान और मज़ेदार विषय है औपचारिक संगठन के लाभ के बारे में जानने का, क्योंकि इसमें उत्तरदायित्व निर्धारित करने में आसानी होती है। एक व्यक्ति जिसे संगठन में कार्य करना है उसे ये पता है कि मुझे इस पद पर रहते हुए कौन-कौन से कार्यों को करना है और मुझे अपने कार्य को पूर्ण करने के बाद किस व्यक्ति को संपर्क करना है या किस पोजीशन को संपर्क करना है। तो इस प्रकार उत्तरदायित्व निर्धारित करने से आपसी जो संबंध हैं वो भी परिभाषित हो जाते हैं। दूसरा, इसमें किसी की भी भूमिका को लेकर अस्पष्टता नहीं होती, क्योंकि सभी की भूमिका और कर्तव्य निर्धारित होते हैं और सबको पहले से ही पता होता है कि मुझे क्या करना है।
तीसरा, इसमें आदेश की एकता का अनुपालन किया जाता है, अर्थात जब दो व्यक्तियों के बीच या दो जॉब पोजीशंस के बीच में संपर्क स्थापित किया जाता है तो जो सीनियर है वो अपने सबॉर्डिनेट को, अर्थात अपने अधीनस्थ को, अपने जूनियर को जो ऑर्डर दिया देगा, जो आदेश देगा जूनियर को वह मानना होगा, जिससे कि जो कार्य जो है वो सुचारू रूप से चलता रहता है। तो अब लाभ के जानने के बाद जान लेते हैं औपचारिक संगठन के लाभ। ये उद्देश्यों की प्रभावी प्राप्ति में भी मदद करते हैं, जो कि इस प्रकार किए जाते हैं। ये का, हमें कार्य करने की रूपरेखा उपलब्ध करवाते हैं। हर एक कर्मचारी ये जानता है कि उसे क्या काम करना है। ये संगठन में स्थायित्व भी लाता है, क्योंकि नियमों से निर्देशित होने के कारण कर्मचारियों के व्यवहार का पूर्व अनुमान लगाया जा सकता है। कर्मचारी जब कार्य को करता है तो वो कैसा कार्य करेगा, इसका जो पूर्व अनुमान है वो पहले से ही लगाया जा सकता है। और संगठन में जो हमारे योजना बनाई गई है उसके उद्देश्य जो हमारे संकलित पहले से किए जा चुके हैं, उनकी उद्देश्य पूर्ति किस प्रकार होगी, ये हमें औपचारिक संगठन के माध्यम से ही जो है पता लगता है और जो भावी हमारे उद्देश्यों की प्राप्ति है वो सही ढंग से हो पाती है। औपचारिक संगठन के लाभ के जानने के बाद आइए जान लेते हैं इसके कुछ दोषों के बारे में भी, क्योंकि औपचारिक जो संगठन है वो पूरा एक सेटअप है जिसके अंदर हमें एक व्यक्ति का एक जॉब पोजीशन का दूसरी जॉब पोजीशन या दूसरे व्यक्ति के बीच में जो संपर्क साधना है, कैसे कार्य को करना है, ये पहले से ही है, तैयार होता है, पूर्व निर्धारित होता है। इस प्रकार औपचारिक संगठन के माध्यम से जो संप्रेषण प्रक्रियात्मक देरी जो है आती है, क्योंकि स्थापित आदेश की श्रृंखला निर्णय में देरी का कारण बनती है। इसके अलावा इसमें रचनात्मक प्रतिभा को भी पर्याप्त पहचान नहीं मिल पाती, क्योंकि कठोर निर्धारित नीतियों से हटकर कार्य करने की आज्ञा ही नहीं होती है। तीसरा, यह एक संगठन किस प्रकार काम करता है उसकी पूरी तस्वीर प्रदान नहीं करता है, क्योंकि इसमें मानवीय संबंधों को ध्यान में नहीं रखा जाता, क्योंकि जो व्यक्ति विशेष हैं वो तो बाद में आते हैं, पहले ही संगठनात्मक क्रिया जो है कर ली जाती है कि ये पहले से ही पूर्व अनुमान लगा लिया जाता है कि इस पद वाला व्यक्ति यह कार्य करेगा और दूसरे पद वाला व्यक्ति दूसरा कार्य करेगा। तो इसलिए जब मानवीय संबंध स्थापित होते हैं और वास्तव में जब स्थिति आती है और वहाँ उस पद पर कोई व्यक्ति आसीन होकर अपने कार्य को करता है तो कुछ बदलाव आते हैं, जिससे कि पूरी तस्वीर संगठन की सही जो है पिक्चर है वो सामने नहीं आ पाती है। तो ये एक दोष है। अब हम जानते हैं अनौपचारिक संगठन के बारे में। तो आपको ये हम बताना चाहेंगे कि अनौपचारिक संगठन जो है ये औपचारिक संगठन के बीच से ही निकला है। अर्थात आप विद्यालय तो अवश्य गए होंगे। जब आप विद्यालय में पढ़ने के लिए जाते हैं, जो शिक्षक है उसका उद्देश्य, उसके कार्य की रूपरेखा पहले से ही निर्धारित होती है। विद्यालय प्रमुख की रूपरेखा भी पहले से ही निर्धारित होती है। तो ये उदाहरण है औपचारिक संगठन का। परंतु जब आप कक्षा में बैठकर अपने दोस्त बनाते हैं और आप उन दोस्तों से आपस में बातचीत करते हैं, ये उदाहरण प्रस्तुत हो जाता है आपके एक अनौपचारिक संगठन का। जो व्यावसायिक संगठन हो या अन्य कोई संस्थाएँ हों, जब कर्मचारी वहाँ पर कार्य को करते हैं तो आपस में जो मुख्य उद्देश्य होता है व्यवसाय का, उसके अलावा भी आपस में बातचीत का उनका मुख्य उद्देश्य आपसी मेलजोल रहता है। अर्थात अनौपचारिक संगठन व्यक्तिगत तथा सामाजिक संबंधों का ही एक तंत्र होता है, जो न तो औपचारिक संगठन द्वारा बनाया जाता है और न ही आवश्यक होता है। इसका जन्म या उदय व्यक्तियों के स्वैच्छिक रूप से एक दूसरे से सहयोग करने से ही होता है, ऐसा कीथ डेविस जी ने कहा था। काम के दौरान लोगों के बीच मेलजोल बढ़ता है। इससे कर्मचारियों में सामाजिक संबंधों के नेटवर्क का निर्माण होता है। इसी को ही हम अनौपचारिक संगठन कहते हैं। अब जो हमने अर्थ पढ़ा, इसके आधार पर हम कुछ इसकी विशेषताएँ जान लेते हैं। औपचारिक संगठन, अनौपचारिक संगठन औपचारिक संगठन से ही उत्पन्न होता है। दूसरा, सदस्यों का व्यवहार समूह अपने ही मानदंडों से निर्धारित होता है। तीसरा, सूचना का प्रवाह बिना किसी विशिष्ट दिशा के होता है, मतलब लोग आपस में जो चाहें वो बात कर सकते हैं, अनायास ही उभरते हैं, अर्थात पहले से उनकी कोई रूपरेखा तैयार नहीं की जाती, वो अपने आप ही बन जाते हैं। अंतिम जो विशेषता हम इसकी पढ़ेंगे वो है कि ये एक निश्चित संरचना का रूप नहीं होता है। अनौपचारिक संगठन की विशेषताओं में यह सम्मिलित है कि जब लोग औपचारिक संगठन के बीच में रहकर अपने कार्य को करते हैं, तब उनकी कुछ अन्य आवश्यकताएँ जन्म लेने लगती हैं, तब वे अपनी औपचारिक रूप से परिभाषित भूमिकाओं से परे होकर, दूर होकर आपस में मिलते हैं और किसी अन्य संगठन का निर्माण कर लेते हैं। अनौपचारिक समूह के जो सदस्य हैं वो आधिकारिक नियमों से निर्धारित नहीं होते हैं। किसी अधिकारी ने उनको नहीं बताया कि किन नियमों से आपको ये कार्य करना है, वे अपने नियम खुद बना लेते हैं।
इसके अलावा जो सूचना प्रवाह भी है वो इनका आधिकारिक रूप से नहीं बनता, संगठन के माध्यम से नहीं बनता। वे अपने ही तरीके से, अपने ही किसी विशिष्ट दिशा से वो सूचना का प्रवाह कर सकते हैं। उसके जो सदस्य हैं वो समूह कहलाते हैं और वो अपना जैसे चाहें वैसे अपने कार्य को दिशा दे सकते हैं। इसके अलावा अनौपचारिक जो समूह हैं वो अनायास ही उभर जाते हैं और पहले से उनकी कोई रूपरेखा तैयार नहीं की जाती है, उन्हें जानबूझकर नहीं बनाया जाता है। इसके अलावा हम यह जानेंगे कि ये सामाजिक संबंधों का एक जटिल नेटवर्क होता है जो कि पहले से किसी व्यक्ति की जॉब पोजीशन को, किसी कार्य को परिभाषित नहीं करता है। अब अनौपचारिक संगठनों के जाने के बाद हम ये जानें कि इनके लाभ क्या हैं। औपचारिक संगठन यदि हम बात करते हैं तो फिर अनौपचारिक संगठनों का औचित्य ही क्या रह जाता है, परंतु यह जानना आवश्यक है कि इन सब का लाभ भी होता है। जैसे कि जब कोई बात बतानी हो, कोई मैसेज देना हो, तो हम सूचना एक यदि हम दे दें तो इस माध्यम से सूचना का जो प्रसार है वो तीव्र होता है। जैसे आजकल जब आप पढ़ते हैं तो व्हाट्सएप के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से अपने कार्य प्रणाली जो आपकी है, जो ऑफिस है, उसके अलावा भी आप अपनी जो व्यक्तिगत बातें हैं या किसी और कारण से आप एक दूसरे से मेल-जोल रखते हैं तो आप एक जो समूह है वो बना लेते हैं। ऐसे माध्यम से जो सूचना का प्रसार है वो बहुत ही तीव्र गति से होता है और साथ ही प्रतिपुष्टि अर्थात फीडबैक भी जल्दी ही मिल जाता है। एक लाइक दबाया और आपको पसंद नापसंद पता लग जाती है। इसके अलावा ये जो अनौपचारिक संगठन होता है यह सदस्यों की सामाजिक आवश्यकताओं को भी पूरा करता है। जैसे कि आप जानते हैं कि एक मनुष्य की अलग-अलग आवश्यकताएँ होती हैं, जिसमें कि हम भौतिक आवश्यकताएँ, सामाजिक आवश्यकताएँ आती हैं, जिसमें कि भौतिक आवश्यकताएँ तो रोटी, कपड़ा और मकान से संबंधित होती हैं, परंतु उस जब ये ज़रूरत पूरी हो जाती है तो मास्लो नीड हायरार्की थ्योरी के आधार पर दूसरा जो चरण है वो सामाजिक आवश्यकताओं की बारी बात करता है और वो ये कहता है कि हर व्यक्ति को रोटी, कपड़ा, मकान के बाद उसे कुछ लोगों से बात करना, एक सामाजिक जो जीवन है वो चाहिए होता है। जब अनौपचारिक संगठन जन्म लेते हैं तो सदस्यों की जो सामाजिक आवश्यकताएं हैं वो पूरी होती हैं, एक दूसरे से मेल-जोल, एक दूसरे से बात, ये सब करने का उन्हें अवसर प्रदान होता है। इसके अलावा जो अनौपचारिक संगठन में कुछ कमियां रह जाती हैं उसकी भी क्षतिपूर्ति इस अनौपचारिक संगठन में हो जाती है। अर्थात औपचारिक संगठन में उद्देश्यों की पूर्ति करनी होती है जो पहले से निर्धारित होती है, परंतु अनौपचारिक संगठन के माध्यम से यदि औपचारिक संगठन की कुछ कमियां रह भी जाती हैं तो आपस में उस अनौपचारिक संगठन के माध्यम से भी ये क्षतिपूर्ति उन कमियों की हो जाती है और जो संस्था के मुख्य उद्देश्य होते हैं उसकी भी पूर्ति में ये अपना योगदान देते हैं। इसीलिए अनौपचारिक संगठन के लाभ भी होते हैं। अनौपचारिक संगठन के लाभ जानने के बाद हम जानते हैं कि इसके दोष जो हैं वो क्या-क्या होते हैं। ये बात हमें बहुत ध्यान से समझने वाली है कि आप जब अफवाह फैलती है तो उसका आपको रूपरेखा समझ में नहीं आती कि ये कहाँ से फैली, क्यों फैली, और बस फैल गई तो उसके बाद उसके जो विनाशकारी जो बल है वो सामने हमारे आता है। इसके बहुत सारे उदाहरण हैं जो समाज में आपको देखने को मिल जाएंगे अपने समाचारों के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से या जो टीवी चैनल्स हैं उसके माध्यम से। आप इन कई बार इस अफवाहों की पुष्टि भी करवाते हैं कि ये अफवाह सही थी, ये जानकारी सही थी या गलत थी। अनौपचारिक संगठन के में हम ये जान लें कि जब ये लोग अफवाह फैलाते हैं, ये संगठन अफवाह फैलाते हैं, तब ये विनाशकारी बल की तरह काम करते हैं और संगठन के हितों के विरुद्ध हो जाते हैं। अनौपचारिक संगठन प्राय परिवर्तन का भी विरोधी होता है, अर्थात जब संगठन, औपचारिक संगठन कुछ बदलाव लाने की कोशिश करता है, जो अपने विकास कार्य के लिए प्रयासरत होता है, अनौपचारिक संगठन जो होते हैं वो परिवर्तन लाना नहीं चाहते हैं, जिससे क्या होता है कि विकास में बाधा उत्पन्न होती है। इसके अलावा अनौपचारिक संगठन जो हैं वो समूहों की अपेक्षा के अनुरूप कार्य करने का दबाव डालते हैं। जैसे उनके सदस्य चाहें वैसे वो काम करने की मांग अपने अधिकारियों के समक्ष रखने लग जाते हैं और ये संगठन के लिए हानिकारक होता है, क्योंकि यदि समूह के आदर्श औपचारिक संगठन के विरुद्ध होंगे तो संगठन अपने उद्देश्य पूर्ति सही प्रकार नहीं कर पाएगा। तो अनौपचारिक संगठनों के जो दोष हैं वो हमें ध्यान में रखकर ही कार्य जो है वो करना होता है। अब इस सब के बाद हमारी एक जो डिबेट है वो पूरी हुई, एक वाद विवाद हम इस विषय पर कर सकते हैं कि औपचारिक संगठन होने चाहिए या अनौपचारिक संगठन होने चाहिए। क्या हम अनौपचारिक संगठनों को ख़त्म कर सकते हैं? तो अब इस बारे में जानते हैं, इस विषय के बारे में जानते हैं कि कोई भी संगठन मनुष्यों से ही मिलकर बना होता है, इसलिए वो सामाजिक समूह बनाते हैं जिसके परिणाम स्वरूप ही अनौपचारिक संगठन का निर्माण होता है। इसलिए अनौपचारिक संगठन को किसी भी संगठन से हटाया नहीं जा सकता और बेहतर होगा कि उनकी शक्तियों को सही दिशा में परिवर्तित किया जाए।
ताकि सारे संगठन का भला हो। ठीक उसी प्रकार कि जैसे आपके हाथ में चोट लगी है तो उंगली को काटा नहीं जाएगा, बल्कि उसका इलाज किया जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से अनौपचारिक संगठन को ख़त्म तो नहीं किया जा सकता, परंतु उसको सही दिशा दे करके हम संगठन के भले के लिए कार्य को कर सकते हैं, उनको दिशा निर्देश इस प्रकार दे सकते हैं। यह किसी भी संगठन के लिए बेहतर होगा कि वह ऐसे समूहों के अस्तित्व को स्वीकार करें और इनके सदस्यों द्वारा अदा की जाने वाली भूमिका की भी पहचान करें कि किस प्रकार इनकी जो एनर्जी है, ऊर्जा है, उसको हमें सही दिशा दे सकें। इसके अलावा क्या हम अनौपचारिक संगठन को ख़त्म कर सकते हैं? तो बेटा, यह सब तरीके जिनसे अनौपचारिक समूहों का प्रबंध किया जा सकता है, वो अपनी भूमिका बनाते हैं और इन समूहों के ज्ञान का प्रयोग भी उनका समर्थन हासिल करने और संगठन के निष्पादन को बेहतर करने में हम कर सकते हैं। इन समूहों का प्रयोग अच्छे सूचना माध्यम के रूप में भी हो सकता है, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं कि सिर्फ अफवाह ही फैले। यदि अच्छी सूचना है, सही सूचना है, तो उसके लिए भी इनका उपयोग किया जा सकता है। इस प्रकार मुकाबले की स्थिति में आने के बजाय प्रबंध को दोनों ही औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन का प्रयोग कुशलता से करना चाहिए। यही निष्कर्ष निकलता है कि औपचारिक एवं अनौपचारिक दोनों ही संगठन अति आवश्यक हैं। सिर्फ है बात तो इनको कुशलता से प्रयोग करने की। धन्यवाद। इस अंक में बहुत बहुत धन्यवाद।